Hello students, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूं जिससे आप डन मानिए आपको क्वेश्चन मिल रहा है एग्जाम में। टॉपिक ऐसा है कौन सा? ज्योग्राफी का टॉपिक है, Indian geography का टॉपिक है, that is lakes in India. आप कहेंगे कि आप सर लेक्स डिस्कस करने वाले हैं, मैं इस वे में डिस्कस करूंगा ऐसी लेक्स जो एग्जाम में डन मानिए आपको देखा जाएगा। आप लेक्चर को आधा देर भी देख लेंगे ना, मतलब कुछ देर भी आप लेक्चर को देख लेंगे, आप पूरा एंड तक देखोगे, मैं आपको ऐसी गारंटी दे रहा हूँ। तो लेक्चर को ज़रा पाँच मिनट तक देख लो, आप खुद समझ जाओगे कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक और कितने अच्छे तरीके से मैंने इस लेक्चर को समझाया, जो मुझे लग रहा है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लेक्चर को चलिए स्टार्ट करते हैं और अगर अच्छा लगे तो पूरा ज़रूर देखना। ओके, सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले देखिए मैं किस तरह मैंने टॉपिक को बनाया है, ऐसा नहीं डायरेक्टली नाम लिख दिया, मैंने क्वेश्चन लिखा है largest fresh water lake in India. Direct question आता है largest fresh water lake India की कौन सी है, तो आंसर आपको लगाना है वुलर लेक, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। ये तो लगा दोगे, बट इसके बारे में थोड़ा बेसिक बता देता हूँ। जैसे कि ये जो लेक है ना, ये टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से फॉर्म हुई है। क्वेश्चन पूछा जाएगा ये लेक किसकी वजह से फॉर्म हुई है, मीटोराइट की वजह से, टेक्टोनिक एक्टिविटी, ऐसे करके ऑप्शन रहेंगे। तो आंसर क्या लगाना है, टेक्टोनिक एक्टिविटी। और इस लेक में जो पानी कैसे आता है, फेड, फेड कहाँ से होता है, ये फेड होता है झेलम रिवर की वजह से। तो याद रखिएगा ये है आपके सामने वुलर लेक, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन कैसे आ सकता है, सेकंड ऐसा ऐसे आ सकता है कि largest fresh water lake in north east India, north east की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक बताओ। इंडिया की ठीक है वुलर है सबसे बड़ी, बट सबसे बड़ी fresh water lake north east India की कौन सी है, तो वो है लोकटक लेक, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लेक है, मणिपुर में सिचुएटेड है। ठीक है, अब मैं बता दूं आपको लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की। ये फेमस है फ्यूमिट्स के लिए। किसके लिए फेमस है? फ्यूमिट्स के लिए। अब आप कहेंगे यहाँ पर देखिए फ्यूमिट्स आपको दिख रहे हैं कि नहीं, तो आप कहेंगे ये है क्या फ्यूमिट्स? ये फ्यूमिट्स याद रखिएगा एक हेट्रोजीनियस मास ऑफ वेजिटेशन है that floats over the water. आप देख सकते हैं ये वाटर के ऊपर ऐसे फ्लोट करते रहते हैं, इसे कहते हैं फ्यूमिट्स। ओके, दूसरा सबसे खास बात है इस लोकटक लेक में एक बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो वर्ल्ड का एक लौता फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, जिसका नाम है केम्बुल लामजाओ नेशनल पार्क, मणिपुर में सिचुएटेड है इस लोकटक लेक में। याद रखिए located on the Loktak lake. Okay, और यहीं पर याद रखिएगा बहुत फेमस सांगाई, ये डांसिंग डियर भी कहते हैं, जो कि स्टेट एनिमल है मणिपुर का, ठीक है, वो भी आपको इस नेशनल पार्क में देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स याद रखिएगा, पूछ सकते हैं कि केम्बुल लामजाओ नेशनल पार्क किस लेक के पास सिचुएटेड है, ऐसा पूछ सकते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, दैट इज लोकटक लेक। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, या डायरेक्टली ये भी पूछ सकते हैं largest fresh water lake north east India की कौन सी है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, largest salt water lake in India, या ब्रैकिश वाटर लेक कह लो या सॉल्ट वाटर लेक कह लो, ये क्वेश्चन आएगा तो मार्क क्या करेंगे, तो आप मार्क करेंगे चिलिका लेक, जो कि उड़ीसा में है। ठीक है, क्वेश्चंस को ध्यान से सुनना, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, चिलिका लेक मैंने बताया सॉल्ट वाटर लेक है आपकी, या तो ब्रैकिश वाटर लेक आप कह सकते हैं, है ना। और अगर पूछे largest coastal lagoon in India, ये क्वेश्चन आया largest coastal lagoon in India, तो आंसर लगाएंगे चिलिका लेक। और सेकेंड ब्रैकिश या लार्जेस्ट, सेकेंड लार्जेस्ट लगून या brackish water lagoon, of course खारे पानी का लगून होता है, ठीक है, इन द वर्ल्ड, तो भी वो भी आंसर क्या होगा, चिलिका लेक। ओके, इंडिया का तो आंसर है ही चिलिका लेक, ठीक है। तो क्वेश्चन याद रखना, क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं आपसे। क्वेश्चन अगर पूछा है तो largest coastal lagoon in India, तो आंसर चिलिका लेक लगाना है आपको, ठीक है, है ना। एरिया वाइज तो इससे भी बड़ी, चिलिका से बड़ी भी लेक है, मैं अभी आपको बताने वाला हूं, ठीक है। चलिए, और याद रखिएगा ये लेक जो है at the mouth of Daya river के पास सिचुएटेड है, at the mouth of Daya river. तो याद रखिए दया रिवर का जो माउथ होता है, पानी जब डिस्चार्ज करता है, तो याद रखिएगा इसी लेक पर डिस्चार्ज हो रहा है, तो इसलिए लिखा हुआ है मैंने the lake is located at the mouth of Daya river, ठीक है। आगे एक और पॉइंट लिखा है, जो चिलिका लेक है ना, रामसर साइट भी है, और इंडिया की पहली रामसर साइट, ये पूछा था फर्स्ट इंडिया रामसर साइट, मतलब इंडिया का पहला वेटलैंड जो रामसर साइट बना था वो कौन सा था, वो चिलिका लेक था 1981 में। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखिए कितने सारे यहाँ पर बन गए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आपसे पूछे, चलो लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक या ब्रैकिश वाटर लेक आपने बता दी चिलिका लेक है, but second largest brackish water lake आपसे पूछ लिया या लगून पूछ लिया इंडिया में कौन सा है, तो क्या लगाओगे? तो सेकंड जो है वो है पुलिकट लेक। कौन सी है? पुलिकट लेक, जो जनरली आप देखेंगे आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में है, बट मेनली याद रखना आंध्र प्रदेश में ही है, मेनली आंध्र प्रदेश में आती है, बट अगर ऑप्शन में आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु है तो दोनों ही आंसर होंगे, ठीक है, मेनली लेकिन आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। आप देखेंगे ये जो लेक है, ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल है, बे ऑफ बंगाल ये लेक है, इसके बीच में आप देख रहे होंगे कि आइलैंड टाइप का आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये आइलैंड जो है ये किस शेप में, ये स्पिंडल शेप में, किस शेप में है? स्पिंडल शेप्ड में बैरियर आइलैंड है, जिसका नाम है श्रीहरिकोटा। अब आप सुनेंगे तो श्रीहरिकोटा जहां से हमारे स्पेस मिशन जाते हैं, बिल्कुल हाँ, यही है सतीश धवन स्पेस सेंटर आपका। तो याद रखिएगा श्रीहरिकोटा जो है वो पुलिकट लेक और बे ऑफ बंगाल के बीच में श्रीहरिकोटा बन, कोटा बना हुआ है। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि श्रीहरिकोटा सतीश धवन स्पेस सेंटर, जहां से आपके इसरो के आपने देखोगे बहुत से मिसाइल्स लॉन्च होते हैं, वो यही जगह है। और बैरियर आइलैंड जो श्रीहरिकोटा है सेपरेट करता है पुलिकट लेक को बे ऑफ बंगाल से। तो ये भी बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देख रहे हैं ना क्वेश्चन किस तरह मैं आपको अलग अलग वे में बता रहा हूँ, ठीक है। पुलिकट लेक के बारे में मैंने भी आपको बताया। चलिए अगर आपसे पूछ रहे हैं कि इंडिया के इनलैंड में, ठीक है, इनलैंड में सॉल्ट वाटर लेक कौन सी सबसे बड़ी, इनलैंड मतलब इंडिया के अंदर सबसे बड़ी सॉल्ट वाटर लेक कौन सी है, तो याद रखिएगा सांभर सॉल्ट लेक जो कि राजस्थान में सिचुएटेड है। तो याद रखिएगा इनलैंड वाटर लेक में अगर पूछा जाए सॉल्ट वाटर लेक में इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक, तो आंसर है सांभर लेक, ओके, राजस्थान में। नेक्स्ट अगर अब आपसे पूछे सबसे बड़ी lake, longest lake in India, तो देख सकते हैं एरिया है 2033 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। ये है विमंद लेक जो बहुत फेमस लेक है, केरल में सिचुएटेड है। इस लेक के बारे में बताऊं ना, इसी लेक में आपने सुना होगा Nehru boat, Nehru trophy boat race जो होता है ना, वो इसी लेक में होता है, विमंद लेक में। और विमंद लेक के बारे में और थोड़ा आपको चीज़ बताऊं ना, तो बड़ी लॉन्गेस्ट लेक है इंडिया का, क्वेश्चन आंसर ये डायरेक्टली आता है, है ना। जो वेलिंगटन आइलैंड है, वेलिंगटन आपने सुना होगा, केरल अगर आप गए होगे तो वॉइसरॉय का नाम सुना होगा वेलिंगटन, उसी के नाम पर आइलैंड है जो कि याद रखिएगा कोची में सिचुएटेड है, कोची के पास सिचुएटेड है। और कोची, कोची की अगर बात करूं तो कोची जो पोर्ट है याद रखिएगा is built around this Willingdon island. तो कोची जो है इस विलिंगटन आइलैंड के अराउंड ही बिल्ट है और Willingdon island is located in the Kochi lake portion. मतलब इस लेक का जो पोर्शन है वो कोची के पास भी आता है और वहीं पर याद रखिएगा ये आइलैंड सिचुएटेड है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वेलिंगटन आइलैंड के पास कौन सी लेक है, विबंधन लेक, या कोची पोर्ट के पास कौन सी लेक है, तो ये सारे आंसर विबंध लेक है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी लेक है ये, ठीक है। Next, largest fresh water lake in Kerala. Kerala की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक बताओ। ये मैंने क्यों पूछा, क्वेश्चन ये है शास्तामकोट्टा लेक कहाँ सिचुएटेड है, करेक्ट आंसर है केरल। बट याद रखिएगा ये केरल की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, इसलिए मैंने बता दी, क्योंकि जनरली आप वहां देखेंगे तो आपको ब्रैकिश वाटर लेक ही मिलेगी, खारे पानी की ही लेक मिलेगी, बट ये शास्तामकोट्टा याद रखिए फ्रेश वाटर है। ओके, नेक्स्ट है सबसे हाईएस्ट लेक इन इंडिया, सबसे हाइट पर है, उसका नाम क्या है, वो सिक्किम पे है जिसका नाम है गुरु डोंगमर लेक। क्या देखिए गुरु डोंगमर लेक जिसकी आप हाइट देख सकते हैं 5154 मीटर पे सिचुएटेड है, इतनी हाइट पे, अराउंड 16,900 फीट पर ये सिचुएटेड है, याद रखिएगा। तो ये कहां पर है, सिक्किम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा नेशनल जियो हेरिटेज मॉन्यूमेंट या तो सेलाइन या तो soda lake of India. Soda lake of India मतलब जिसका एल्कलिनिटी बहुत ज़्यादा होता है, जो ज़्यादा एल्कलाइन होता है, एल्कलाइन मतलब जिसका पीएच वैल्यू 9 से 12 के बीच में होता है, मतलब ज़्यादा एल्कलाइन साइड होता है, तो वो कौन सा है, तो वो है आपकी लोनार लेक जो कि महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। आप उसको देख सकते हैं। ये लेक खास बात इसलिए है क्योंकि याद रखिए मीटोराइट के एक्सप्लोजन की वजह से ये लेक बनी है। ये पूछा था इंडिया में इकलौती लेक कौन सी है जो मीटियोराइट के कोलिजन की वजह से बनी है, तो उसका नाम है लोनार लेक। ये क्वेश्चन भी आता है, तो लोनार लेक आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, या तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, जरूरी नहीं कि आपसे मीटोराइट वाला पूछे, ही पूछ सकते हैं कि सोडा लेक ऑफ इंडिया कौन सी है, तो भी आंसर क्या होगा, लोनार लेक, ओके, क्योंकि ज्यादा अल्कलाइन है। Okay, next question, which lake known as jewel in the crown, crown of Kashmir. Kashmir आपने विजिट किया हो, इसको हम श्रीनगर का ज्वेल भी कहते हैं। सब लोग कहेंगे सर फेमस डल लेक जो कि बहुत फेमस है, बिल्कुल सही है। और इसी लेक के बैंक पे याद रखिए, इसी लेक के पास एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन जो है वो इसी डल लेक के बैंक पे सिचुएटेड है। नाम सुनना है, नाम है Indira Gandhi memorial tulip garden जो कि बहुत फेमस है। अगर आप श्रीनगर जाएं तो उस गार्डन को जरूर विजिट करिएगा, ठीक है। तो डल लेक भी आप वहां पर देख सकते हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट आता है नल सरोवर लेक, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, नल सरोवर लेक बर्ड सेंचुरी ये कहां पर सिचुएटेड है, किस स्टेट में सिचुएटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट लेक है। आंसर है गुजरात में, नल सरोवर गुजरात में सिचुएटेड है, ओके। नेक्स्ट आते हैं largest lake in Kumaon region of Uttarakhand, okay, जिसको हम कहते हैं लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया। तो largest lake in Kumaon region of Uttarakhand जिसको आप लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया भी कहते हैं, करेक्ट आंसर उत्तराखंड में भीमताल लेक। कौन सी लेक है, भीमताल लेक। और आप इसका अगर शेप देखेंगे तो देख रहे होंगे सी शेप्ड लेक आपको दिख रही होगी। तो याद रखिए it is a C shaped lake, ये भी आपको याद रखना है, और इसका नाम है भीमताल लेक, करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं।
बारापानी और उमियाम लेक ये कहाँ सिचुएटेड है? ये बड़ी फेमस लेक है, सीधा क्वेश्चन आता है बारापानी या उमियाम लेक कहाँ सिचुएटेड है, तो करेक्ट आंसर है शिलोंग मेघालय। करेक्ट आंसर क्या है? That is Shillong Meghalaya. तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है हुसैन सागर लेक। ये this is one of the famous lake, इसमें बहुत क्वेश्चन बने हुए हैं। हुसैन सागर लेक बता रहा हूँ कितने क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो बनता है ये हुसैन सागर लेक कहाँ सिचुएटेड है, तो करेक्ट आंसर है हैदराबाद तेलंगाना में। ठीक है, ये हार्ट शेप लेक है, याद है हार्ट का जिस तरह शेप होता है ना उस तरह का शेप है इसका, तो हार्ट शेप लेक है जो कि हैदराबाद तेलंगाना में। पहला क्वेश्चन तो ये। दूसरा, इसको बनाया किसने था, तो इब्राहिम कुली कुतुब शाह जो है उसने 1563 में इसको बनाया था। सेकंड क्वेश्चन ये आता है। थर्ड क्वेश्चन ये आता है ये लेक जो है वो फेड किससे होती है, भर्ती किससे, तो मूसी रिवर से। किस रिवर से? मूसी रिवर से। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये पूछा जाता है जो ट्विन सिटी है हैदराबाद और सिकंदराबाद वो किस लेक से सेपरेटेड है, तो इसी लेक से सेपरेटेड है, याद रखिए हुसैन सागर लेक। तो इतने सारे क्वेश्चन हुसैन सागर लेक के बनते हैं, मैंने सारे करा दिए आपको, इन्हीं में से आपको कोई ना कोई क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ओके, अगर आपसे पूछे डीपेस्ट लेक इन इंडिया, सबसे डीपेस्ट लेक कौन सी है, तो याद रखिएगा मनसबल लेक जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है, अराउंड आप देखेंगे थर्टीन मीटर या फोर्टी थ्री फीट डीप है ये, याद रखिएगा, that is deepest lake in India. ये एक फ्रेश वाटर लेक है, याद रखिए, साफ पानी की है जो कि जम्मू एंड कश्मीर में सिचुएटेड है। ओके, अगर आपसे पूछे आर्टिफिशियल लेक, सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक बताओ आप, ठीक है, तो उसका आंसर है गोविंद बल्लभ पंत सागर। ओके, जो कि सिचुएटेड है बता दूं उत्तर प्रदेश में। ठीक है, ये रिहंद डैम है, उसकी वजह से याद रखिए गोविंद बल्लभ पंत सागर जो है वो स्टैब्लिश की गई है, जो रिहंद डैम है। रिहंद डैम मैं बता दूं आपको सोनभद्रा डिस्ट्रिक्ट यूपी में सिचुएटेड है, मध्य प्रदेश से बड़े बॉर्डर में लगता है, कभी आप सिंगरौली साइड जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश यूपी के बॉर्डर में ही लगता है, नियर मध्य प्रदेश, इसलिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर। ठीक है, और रिहंद डैम जो है वो जो बना हुआ है वो रिहंद रिवर की वजह से वो डैम बना हुआ है, और रिहंद रिवर ट्रिब्यूटरी है सोन रिवर की। ये मैं आपको थोड़ी और नॉलेज बता रहा हूँ, ठीक है, सोन रिवर की ट्रिब्यूटरी है, बट इंपॉर्टेंट है गोविंद बल्लभ पंत पंत सागर पूछ सकते हैं लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक कौन सी है, तो करेक्ट आंसर यही है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है largest shallow water fresh water lake in Asia. Shallow, largest shallow fresh water lake in Asia, ये पूछ लिया है, इंडिया की तो है ही, एशिया की भी है। कोलेरू लेक इंपॉर्टेंट लेक है जो कि आंध्र प्रदेश में सिचुएटेड है, याद रखिएगा। ये लेक जो है ये गोदावरी और कृष्णा के, याद रखिए it is located between Godavari और कृष्णा डेल्टा, गोदावरी और कृष्णा के डेल्टा के बीच में सिचुएटेड है कोलेरू लेक। ओके, और ये भी याद रखना है कि largest shallow water fresh water fresh water lake है। ठीक है, चलिए largest fresh water oxbow lake, oxbow lake मैंने पढ़ाया हुआ है, जिसने मेरी ज्योग्राफी की क्लासेस अटेंड की होंगी वहां उसने ऑक्सबो लेक पढ़ी होंगी। तो लार्जेस्ट अगर फ्रेश वाटर ऑक्सबो लेक पूछे तो कंवर लेक है, bird sanctuary, Kanwar lake bird sanctuary जो कि बिहार में बेगूसराय में सिचुएटेड है। तो this is also very famous question, आपको डायरेक्टली याद रखना है। ओके, आगे अगर बढ़े तो किस सिटी को हम सिटी ऑफ लेक्स कहते हैं, इंडिया में सिटी ऑफ लेक्स के नाम से कौन सी सिटी जानती है, तो राजस्थान की उदयपुर सिटी, याद रखिएगा, is known as city of lakes. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन है world highest salt water lake, ठीक है, वर्ल्ड की highest salt water, fresh water नहीं, सॉल्ट वाटर लेक कौन सी है? हाईएस्ट सॉल्ट वाटर लेक का नाम क्या है? तो पैंगोंग लेक। I hope Ladakh कभी आपका घूमने का प्लान होगा और पैंगोंग लेक जो है वो आप जरूर विजिट करेंगे। It's one of the beautiful place. याद रखिए it's a salt water lake, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. जिसको नहीं पता, अराउंड forty three thousand, sorry, four thousand three hundred fifty metre पर सिचुएटेड है और ये, अ, इंडिया की सबसे हाईएस्ट, अ, सॉल्ट वाटर लेक है। इवन वर्ल्ड की हाईएस्ट सॉल्ट वाटर लेक में भी इसका नाम है। इंडिया की तो है ही, वर्ल्ड की है ये, ठीक है, मतलब सॉल्ट वाटर, वैसे तो और भी है इससे हाईएस्ट पर, लेकिन सॉल्ट वाटर यही है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब मैंने आपको इतनी लेक्स बता दी, क्वेश्चंस भी बता दिए। अब मैं आपको 10 ऐसी लेक बता रहा हूं जिनके नाम और याद कर लेना, जो डायरेक्टली पूछी जाती है लोकेशन के नाम से, जैसे कि, अ, दीपोर भील, ठीक है, असम में सिचुएटेड, डायरेक्टली पूछा जाता है, ठीक है, जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर की वजह से वो फेड अप होती, फेड होती है, ठीक है, भरती है। नेक्स्ट है अष्टमुदी लेक, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, केरल में सिचुएटेड है। नेक्स्ट है दीदवाना लेक, ओके, राजस्थान में सिचुएटेड है। मैं 10 बताने वाला हूं जो कि डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछी आएंगी, ठीक है। Fourth Indira Sagar lake, Indira Sagar dam भी है, इंदिरा सागर लेक भी कह सकते हो, मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है, जो नर्मदा रिवर की वजह से बना हुआ है, ठीक है। नागार्जुन सागर लेक, ठीक है, ये तेलंगाना में सिचुएटेड है और कृष्णा रिवर की वजह से ये लेक भी बनी हुई है, ओके। सुखाना लेक जो कि चंडीगढ़ में, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, सुखाना लेक कहाँ सिचुएटेड है? चंडीगढ़, ठीक है। यहाँ पे नाम नहीं लिखा है, सेवेंथ यहाँ पे नाम लिख लेना आप, पुष्कर लेक अजमेर राजस्थान, तो 7 हो गई, ये सातवां मैंने नाम नहीं लिखा यहाँ पर, पुष्कर लेक याद रखिएगा राजस्थान में, 7 हो गई, ठीक है। अब यहाँ 7 लिख दिया तो यहाँ 8 कर दीजिएगा, ठीक है। That is Maharana Pratap Sagar lake, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। इसका दूसरा नाम याद रखिएगा पोंग डैम लेक भी है, ठीक है, पोंग रिजर्वायर या पोंग डैम लेक भी आप कह सकते हो, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, और उसका नाम महाराणा प्रताप सागर लेक भी है, ठीक है। तो एट्थ ही हो गई। नाइन्थ जो हो गई that is Pichola lake, okay, जो कि राजस्थान में है, ठीक है। तो मैं वो लेक्स बता रहा हूँ जो आपसे अदर 10 मैंने आपसे बोली जो इंपॉर्टेंट, 9 हो गई, और टेंथ जो है that is lake, अ, सोगमो, याद रखिएगा, सोमगो, सोमगो, लेक सोमगो, ठीक है। ये जो है सिक्किम में सिचुएटेड है, इसको चांगुला लेक, चांगू लेक भी कहते हैं, it is also known as Changu lake, Sikkim में सिचुएटेड है। ये ग्लेशियर लेक है, याद रखिए, it is a glacier lake near the capital Gangtok. Gangtok जो सिक्किम की कैपिटल है वहीं पर याद रखिए ग्लेशियर लेक सिचुएटेड है। अभी आप सिक्किम विजिट करें तो इस लेक को जरूर विजिट करें। ये गुरु पूर्णिमा फेस्टिवल के लिए बहुत फेमस है, मतलब यहाँ पर मेनली टूरिस्ट जो आते हैं ना, गुरु पूर्णिमा फेस्टिवल जो रखता है यहाँ पर, वो एक बहुत अट्रैक्शन पॉइंट होता है इस लेक पर। तो कभी आप जाएं तो गुरु पूर्णिमा के टाइम पर आप जा सकते हैं, one of the famous lake of Sikkim, okay. तो ये थी सारी लेक्स, देख रहे होगे आपको मैंने किस तरह क्वेश्चन वाइज में कराया है और सारे फैक्ट्स बता दिए, इंपॉर्टेंट लेक को मैंने सारा कवर कर दिया है। क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेगा। अब साथ साथ में आपको क्या करना है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल रहा हूं किसकी, रामसर साइट्स की, ठीक है। टोटल इंडिया में 75 रामसर साइट्स हैं, ठीक है, जो वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है। उन 75 रामसर साइट्स को आप और पढ़ लेना और ये वाला टॉपिक करके चले जाना, एक दो क्वेश्चन आपको डायरेक्टली मिल जाएंगे ज्योग्राफी के इससे। सो याद रखिएगा लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट था, मजा आया होगा आपको। रामसर साइट का और देखना है, उसके बाद तो कोई क्वेश्चन बाहर जाना ही नहीं है, ठीक है। अगर आपको लेक्चर देखिए पसंद आया हो, अगर आप हमें कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं just for the growth of channel, तो क्यूआर कोड है, PhonePe, Paytm, Google Pay number भी मेंशन है।
अगर आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं, वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हो अगर पसंद आया हो। पीडीएफ में आपको इसका प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर आप हमारे पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बात करूंगा, आपको याद रखिएगा हमारा जो ऑफर था आ, इंडिया के वर्ल्ड कप जीतने की हम इंतजार करते थे, बट इंडिया जीत नहीं पाई, बट स्टिल मैंने ऑफर को जो है एक्सटेंड कर दिया ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक, ओके। अब ये लास्ट ऑफर है, इसके बाद अब कोई ऑफर नहीं रहेगा, कॉस्ट सारे बढ़ जाएंगे। तो लास्ट ऑप्शन आपके साथ Application को डाउनलोड करो, Dewashish classes, link description box में जाकर आप अभी ऑफर को याद रखिएगा एनरोल कर सकते हो। दिवाली ट्वेंटी ऑफर का नाम है, ठीक है। और याद रखिए अगर आप नोट्स बाय करना चाहते हो डायरेक्टली, टोटल फोर्टीन बुकलेट्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूं हर सब्जेक्ट की, याद रखिएगा सीधे कोरियर होंगी सारी बुकलेट्स, Handwritten Notes. कौन से नोट्स हैं ये? Handwritten Notes हैं, चाहे हिस्ट्री ऑर्डर करो, चाहे ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स। सैंपल देखना है तो व्हाट्सएप करो, सैंपल भी मिलेंगे, सॉफ्ट कॉपी मिलेगी, हार्ड कॉपी मिलेगी, कोरियर होगा all over India within four days you will get at your address. कैसे करना है, मेरा नंबर मेंशन है, आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। इवन आप चाहो तो Application से भी ऑर्डर कर सकते हो। Application का नाम है Dewashish classes, link description box में सारी क्लासेस जो हैं, क्लासेस भी आपको मिलेंगी, क्लासेस के साथ नोट्स, दोनों चीज़ का एडवांटेज आपको यहाँ पर मिलेगा। तो एक बार Application आपको डाउनलोड करना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है, है ना। और यूपीएससी के अगर आपको क्लासेस चाहिए तो यूपीएससी की क्लासेस मिलेंगी, स्टेट सर्विसेज की चाहिए उसकी मिलेंगी, जनरल स्टडीज़ की चाहिए उसकी मिलेंगी, जो भी चाहिए आपको सारी चीज़ें आपको मेरे Application मिलेंगी। तो Application को जरूर डाउनलोड करो, वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है और ऑफर भी चल रहा है। वीडियो यहाँ कंप्लीट होता है, आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, हम आपके डाउट क्वेरीज को रिजॉल्व जरूर करेंगे, ओके। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि ऐसे ही लेक्चर्स आते रहेंगे, आपके मिस ना हो, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और कमेंट करिए, आपको कोई अपना लेक्चर आप चाहते हैं उस पर हम इस तरह शॉर्ट फॉर्म में इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाएं, तो आपको करना क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपके कमेंट देख के वीडियो पर वीडियो उस पर ज़रूर बनाएंगे। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।